सभी कर्क राशि के दर्शकों को आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत व अभिनंदन करता हूं हमारे YouTube channel पर और उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे हैं, स्वस्थ हैं। आज के इस कार्यक्रम में आपको जानकारी देने वाला हूं कि वर्ष 2023 का पहला महीना आपके लिए कितना महत्वपूर्ण रहेगा और बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको। ये वर्ष आपके लिए बहुत अच्छा रहे, उन्नतिवर्धक रहे, कार्य की सिद्धि लेकर के आए, आपके इच्छाओं की पूर्ति हेतु ये महीना बहुत अच्छा रहे और आपकी सबसे महत्वपूर्ण कि एक टारगेट लेकर के चलें कि इस वर्ष 2023 में आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है। मित्रों, सबसे पहले तो आपको ये बात को लेकर के आश्वस्त कर देना चाहता हूं कि वर्ष 2023 में लगभग 6-7 महीने के लिए तो देवगुरु बृहस्पति आपके पैसे को ही देख रहे हैं, तो बहुत अच्छी बात है। और आइए विशेष रूप से जनवरी की बात करते हैं। नमस्कार करता हूं, स्वीकार करिए, अपना खूब सारा ध्यान रखिए। और कर्क राशि पर शनि की ढैया का प्रभाव भी चालू हो जाएगा इस जनवरी 2023 में <clears throat> 17 तारीख से। अब ये शनि की ढैया आपके लिए थोड़ा भय भ्रम लेकर के आएगी, मन से पीड़ित करेगी, मन से थोड़ा सा एक भाव आपका ये देखने का मिलेगा कि एंजाइटी, तनाव, छोटी छोटी बातों पर टेंशन हो जाना, इस प्रकार की ग्रह गोचरीय स्थिति आपके जीवन में देखने को मिलेगी। दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूं सबसे पहले गोचर कि कौन सी तारीख को किस ग्रह का परिवर्तन होगा तो उसका क्या फल हमारे इस मानव जीवन पर रहेगा। सूर्यदेव 14 जनवरी 2023 को मकर राशि में गोचर करेंगे और मकर में आते ही मकर संक्रांति हो जाएगी। अच्छा है आपके लिए ये इनका गोचर करना, क्योंकि इनकी दृष्टि जो सप्तम जाएगी वो कर्क राशि पर रहेगी। मंगलदेव 12 जनवरी को मार्गी हो जाएंगे वृषभ राशि में, ये भी एक पॉजिटिव साइन है आपके लिए। आपके लिए तो केंद्र त्रिकोण राजयोग बनाया हुआ है मंगल ने, और अब वो सीधे होकर के आपको फल देंगे। बुध ग्रह 18 जनवरी को सीधे हो जाएंगे, यानी कि धनु में जो वक्री चल रहे हैं मार्गी गति से फल देंगे। जहां 9 नंबर लिखा हुआ है वहां आपको बुध बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं इस पत्रिका में, तो यहाँ पर अब ये सीधे चलने लगेंगे। इसके अलावा शुक्र ग्रह का राशि परिवर्तन होगा और वो कुंभ में चले जाएंगे 22 जनवरी को, यानी कि 22 जनवरी तक तो वो मकर में है, अच्छे हैं, उसके बाद डाउन हो जाएंगे, अष्टम भाव में चले जाएंगे। शनि महाराज, जी हाँ, शनि एक बहुत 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 बड़ा महापरिवर्तन शनिदेव का आपके जीवन में होने जा रहा है और ये होगा 17 जनवरी से, जब ये कुंभ में आएंगे। तो कुंभ में आने के इनके भी मायने अलग रहेंगे, वो भी मैं भी आपको बताऊंगा क्या शुभ और क्या अशुभ समाचार है। आइए शुरुआत करते हैं। आपके सामने जो Kundli डिस्प्ले में दिखाई दे रही है, इसमें जहाँ 4 नंबर लिखा है इसका मतलब ये कर्क राशि है और इसके स्वामी चंद्र होते हैं, और ये जो खाना है ये आपके मान सम्मान यशो उपलब्धि का है। जहाँ 5 नंबर लिखा है यानी कि वो singh राशि है और इस राशि के स्वामी सूर्यदेव होते हैं और वो स्थान होता है पैसे का, धन का। जहाँ 6 नंबर लिखा है वो कन्या राशि है और इसके स्वामी होते हैं बुध ग्रह और वो खाना होता है साहस पराक्रम will power का। तो अब आपके ऊपर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, तो सबसे पहले ये समझ लीजिए कि पूरे महीने जी हाँ, पूरे महीने आपकी कर्क राशि के ऊपर जो ग्रहों का संचार है उसके अनुसार गुरु की दृष्टि रहने वाली है। इसका मतलब ज़बरदस्त मान सम्मान आपको प्राप्त पूरे महीने होगा, कार्य की सिद्धि आपके पूरे महीने ही होती रहेगी और विशेष रूप से 14 जनवरी के बाद जब सूर्यदेव की दृष्टि भी आपके कर्क राशि पर रहेगी और गुरु की पंचम दृष्टि आपकी कर्क राशि पर रहेगी, यानी कि आपकी कर्क राशि के स्वामी के दो परम मित्र, एक सूर्य और दूसरा गुरु, दोनों आपके मान सम्मान के घर को देखेंगे। अच्छा योग है। अगर मैं बात करूं आपके धन की, <clears throat> तो धन का सुख आपको सूर्यदेव के द्वारा प्राप्त होगा और सूर्यदेव पहले चौदह दिनों तक डाउन स्थिति में है, उसके बाद मजबूत होंगे। तो जो भी आपको धन के लेन देन करने हैं, पैसा लेना है, वो आपको चौदह जनवरी के बाद प्राप्त होगा, ये मैं कहना चाहता हूँ। अच्छा पैसा आएगा, इसमें कोई दोराय नहीं है, किसी प्रकार का कोई दो मत नहीं है, ये आप अच्छे से समझ लीजिए। इसके अलावा आपके लिए चौदह जनवरी के बाद में परिवार के साथ में भी जो ग्रह स्थिति है वो मजबूत हो जाएगी, अच्छी हो जाएगी, ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ। और साथ ही एक चीज़ को लेकर के अवगत करा देना चाहता हूँ कि यदि कोई आपको एजुकेशन से रिलेटेड डिसीज़न लेना है तो आप चौदह तारीख के बाद ले सकते हैं। आपकी वाणी में ओज रहेगा, ओजस्वी शब्दों का आप प्रयोग करेंगे, लोग स्वतः आपकी ओर खींचते चले आएंगे। साहस, पराक्रम, विल पावर, ये आपके इस महीने मुझे दिखाई देती है संतुलित सी, मतलब कोई बहुत अच्छी नहीं है, कोई बहुत बुरी भी नहीं है, पर हाँ ये ज़रूर कह सकता हूँ कि आपको मित्रों का, सगे संबंधियों का, खास लोगों का भरपूर स्नेह प्रेम प्राप्त होगा। ऐसा ग्रह गोचर आपकी राशि में दिखाई पड़ता है। अच्छा ग्रह गोचर है, शुभ है, आ, क्योंकि गुरु की दृष्टि पड़ रही है। बाकी बुध तो डाउन है, इसलिए स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना चाहिए। जहाँ सात नंबर लिखा है वो घर होता है प्रॉपर्टी का, ज़मीन जायदाद का, सुख साधनों का। इस घर की जिम्मेदारी शुक्र के पास है और शुक्र पहले बाईस दिनों तक आपके लिए फेवरेबल है, उसके बाद कमज़ोर हो जाएंगे, इसलिए आपको फिर थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा, शांति के साथ व्यवहार करना पड़ेगा, बहुत पैरेलल होकर के काम करना है, हतोत्साहित होकर कोई काम नहीं करना है, ये मैं आपको विशेष रूप से कहना चाहता हूँ। बाईस तारीख के बाद विशेष रूप से, उससे पहले कोई ऐसी चिंता वाली बात नहीं है। कार्य सिद्धि के सुंदर योग बने हुए हैं, इच्छाओं की पूर्ति आपकी होती हुई नजर आ रही है। अब मैं आपसे बात करना चाहता हूँ आपकी एजुकेशन उन्नति, आपके कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स, आपकी कार्य सिद्धि, संतान का सुख, कोई अकस्मात धन लाभ जो कि शेयर से, लॉटरी से, जुए से, सट्टे से, ऐसी चीज़ों से प्राप्त होता है, तो इस स्थान की जिम्मेदारी मंगल के पास है और मंगल एक केंद्र त्रिकोण राजयोग बना करके आपके लाभ स्थान पर बैठे हैं। और दिनांक 12 जनवरी 2023 से मंगल ग्रह की जो स्थिति है वो मार्गी गति वाली चालू हो जाएगी। इसका मतलब ये हुआ कि 14 जनवरी ऑनवर्ड्स कोई इंटरव्यू क्रैक होना, कोई विशेष सफलता आपको प्राप्त होना कार्य के पॉइंट ऑफ व्यू से, जो लोग बेल्ट की नौकरी कर रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा। जो इंजीनियर हैं, अग्नि से संबंधित ईंट भट्टों के कारोबारी हैं, उनके लिए अच्छा रहेगा। आपका कुछ इस प्रकार का ग्रह गोचर मुझे यहाँ नज़र आता है, ये मैं आपको पूर्ण रूप से कह देना चाहता हूँ। इसके अलावा मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ <clears throat> कि गर्भवती महिलाएं थोड़ा विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। दोस्तों, स्वास्थ्य, इस घर की जिम्मेदारी गुरु के पास है और इस घर में सूर्य भी बैठे हैं और बुध भी बैठे हैं। पहले चौदह दिनों तक स्वास्थ्य खराब रहेगा, उसके बाद स्वास्थ्य लाभ के आपकी पत्रिका में योग बनते हुए नजर आ रहे हैं। दाम्पत्य जीवन, इस स्थान पर शनिदेव ढाई साल के बाद सत्रह जनवरी को छोड़ देंगे, पीछा छोड़ देंगे इस घर का। अब एक शश राजयोग भी समाप्त हो जाएगा और सूर्यदेव चले जाएंगे फिर अपनी आ, मकर राशि से दूसरी राशि में, यानी कि कुंभ में, यानी कि जहां पर ग्यारह नंबर लिखा है वहां आ जाएंगे। ये आपके वैवाहिक जीवन के लिए एक सुकूनदेह स्थिति का वास बन रहा है कि जो पिछले ढाई साल से तनाव टेंशन चल रही थी वो दूर होगी और विशेष रूप से बाईस जनवरी तक शुक्र की युति आपके पत्नी के ही घर में, पति के घर में बनी हुई है, जहां पर दस नंबर में आप शुक्र बैठा हुआ अभी देख भी रहे हैं इस डिस्प्ले की Kundli में, तो ठीक रहेगा पहले बाईस दिन तक। उसके बाद आठ दिन थोड़ा मन मुटाव, लव लाइफ में, इन सब चीज़ों में बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। यदि अब बात करी जाए आपके भाग्य की, तो देखिए भाग्य पर जो देवगुरु बैठे हैं, समझ लीजिए वो आपकी रीढ़ की हड्डी हैं। ये देवगुरु ही आपके पूरे के पूरे भाग्य को भी संभाल रहे हैं, आपके मान सम्मान को भी संभाल रहे हैं, आपके विल पावर को भी संभाल रहे हैं और यही गुरु आपके संतान के घर को भी संभाल रहे हैं। इसके अलावा देवगुरु बृहस्पति तो पॉजिटिव हैं, धर्म कर्म के कार्य अगर करना चाहते हैं तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से ग्रह आपको सपोर्ट कर रहे हैं। इसके अलावा कर्म भाव की स्थिति, जॉब की, प्रमोशन की, ट्रांसफ़र की और सरकारी नौकरी वालों की बात करूं तो मंगल के पास जिम्मेदारी आ जाती है और मंगल देव स्वयं मार्गी गति से बारह जनवरी से फल देंगे। तो जो भी सरकार से जुड़े हुए काम हैं प्रशासन से, वो बारह जनवरी के बाद करना उचित रहेगा या ट्रांसफ़र प्रमोशन की फाइल लगाना अच्छा रहेगा। ये है दोस्तों कर्क राशि का ग्रह गोचर। अगर आप भी Kundli बनवाना चाहते हैं, दिखाना चाहते हैं, पूजा पाठ या रथ लेना चाहते हैं तो हमें संपर्क कर सकते हैं। एक बार पुनः आपके बीच में उपस्थित हूँगा। अगर आप वर्ष फल दो हज़ार तेईस का बनवाना चाहते हैं तो उसके लिए भी कांटेक्ट कर सकते हैं। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद।